स्वागत है आपका YouTube चैनल किसान Farming Club में। तो किसान भाइयों, हम आज आपको ऐसी आ, खेती के बारे में बताने वाले हैं जो लाखों रुपए आपको फ़ायदे के रूप में देगी और देती आई है, क्योंकि किसान जो होते हैं अधूरी जानकारी आ, के कारण उस खेती को सही तरीके से नहीं कर पाते, जिससे कि उनकी फसल बिगड़ जाती है, ख़राब हो जाती है और उनको पूरा फ़ायदा नहीं हो पाता। और वो फसल है प्याज की। किसान भाइयों, आप जानते हैं प्याज इस ये जो महीना है, जो अभी ये जनवरी चल रहा है, जनवरी के महीने में इसका पौधारोपण किया जाता है और ये पैंसठ से सत्तर दिनों में ये जो पौध है तैयार हो जाती है और इसको फिर लगाया जाता है। तो कैसे लगाते हैं और कैसे तैयार करते हैं, हम जानकारी लेंगे जो हमारे किसान भाई हैं उनसे, क्योंकि किसान भाई को पूरी जानकारी रहती है और इन्होंने काफ़ी प्रॉफिटेबल जो बिजनेस है, जो जिसको अपन कह सकते हैं आ, किसानों के लिए धंधा भी बोल सकते हैं, वो इन्होंने किया है काफ़ी। तो जुड़ते हैं किसान भाई से और बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
तो किसान भाई देख रहे हैं, सबसे पहले अपना नाम बताइए, क्या नाम है अपना?
मेरा अब्दुल रजाक खान।
अब्दुल रजाक खान जी है इनका नाम। तो अब्दुल रजाक जी, आप ये बताइए, आजकल जो प्याज है उसका बहुत ट्रेंड चल रहा है, किसान भाई बहुत प्याज लगा रहे हैं और आपने भी प्याज लगाई है, तो आपने प्याज में कितना प्रॉफिट कमाया है अभी तक?
हाँ। लाख डेढ़ लाख रुपए कमाए।
लाख डेढ़ लाख रुपए एक सीजन में, लाख डेढ़ लाख रुपए आप कमा लेते हैं।
हाँ।
जी, तो एक बीघा के अंदर।
एक बीघा में। हाँ भाव रहता है तो।
तो किसान भाइयों, आप देख रहे हैं, कम से भी कम नहीं तो डेढ़ लाख रुपए एक बीघा के अंदर कमा लेते हैं। तो इनसे पूछते हैं कि इनकी आ, जो ये कमाने का जो राज है, किस तरीके से ये लगाते हैं प्याजों को। तो आप सबसे पहले क्या करते हैं प्याज के लिए?
सबसे पहले जुताई करते हैं चार पांच बार। फिर उसका ज़मीन भुरभुरी हो जाती है पूरी।
जी, उसके जी,
उसके बाद फिर उसको तैयार करते हैं। फिर उसमें देसी खाद डालते हैं।
देसी खाद डालते हैं।
एक साल पुराना, वो भी गड़ा हुआ।
अच्छा, देसी खाद डालते हैं, एक साल पुराना गड़ा हुआ खाद।
हाँ गड़ा हुआ। उसको फिर ट्रैक्टर से जुतवा देते हैं दोबारा।
अच्छा, उसको ट्रैक्टर से जुतवा देते हैं,
तो वो अच्छी तरह मिल जाता है उसमें।
उसमें मिल जाता है।
हाँ।
उसके बाद क्या करते हैं?
उसके बाद क्यारी बनाते हैं।
क्यारियाँ बनाते हैं छोटी छोटी।
हाँ छोटी छोटी सी।
उसके बाद में क्यारियाँ बनाने के बाद में क्या करते हैं?
क्यारी बनाने के बाद फिर ऊपर से वो जो खाद डालते थे उसमें।
खाद डाल देते हैं, खा, देसी खाद, देसी खाद।
देसी खाद।
उसके बाद में क्या करते हैं?
फिर उसको पंजी से मिला देते हैं ढंग से।
ढंग से मिला देते हैं जिससे वो मिल जाता है।
हाँ।
उसके बाद क्या किया जाता है?
उसके बाद उसको पंजी से मिला करने के बाद फिर उसको बीज को डाल देते हैं, ऊपर से बुरका देते हैं बारीक बारीक से।
तो आप जो बीज लेते हैं तो पर्टिकुलर कोई बीज है आपके पास में जि, जिसको मतलब आप किसान भाइयों को बता सके कि हाँ। कौन सा बीज आप लगाते हैं जिससे ज़्यादा आ, मतलब फ़ायदा होता हो।
हाँ है ना बीज?
कौन सा बीज है?
ये बीज है।
तो किसान भाइयों आप देख रहे हैं ये प्रोपलाइन के नाम से ब्रांड जो बीज है वो आता है और ये वाला बीज ये लगाते हैं। ये बीज आप हमेशा यही बीज लगाते हैं?
हाँ यही लगाते हैं।
तो ये क्या भाव आता है बाज़ार में?
ये आप इक्कीस सौ रुपये की थैली।
इक्कीस सौ रुपये की थैली आती है बाज़ार में। तो ये कितने बीघे में, एक थैली कितने बीघे में हो जाती है?
एक थैली हो जाती है पाँच थैली दो एक बिस्वा में हो जाती है।
दो बिस्वा में पाँच थैली हो जाती है।
हम्म।
तो आप देख रहे हैं किसान भाइयों, दो बिस्वा में ये पाँच थैली लगती हैं। यानी कि ये लगने के बाद में, उसके बाद में आपने ये फ़सल तैयार कर ली।
हम्म।
कितने दिन में ये फ़सल तैयार हो जाती है?
साठ पैंसठ दिन में हो जाती है।
साठ से पैंसठ दिन में तैयार हो जाती है। फिर क्या करते हैं उसके बाद में?
हम्म। उसको बीज को मिला देते हैं इसमें ढंग से।
जी।
उसके बाद मिलाने के बाद फिर इसको पानी छिड़क देते हैं, चाहे पानी पतला पतला सा पानी दे भी सकते हैं।
अच्छा उसके बाद में?
उसके बाद ये सात आठ दिन में, दस दिन में उग आएगी।
उग जाती है।
हाँ दस दिन के पंद्रह दिन के बीच में उग आएगी।
उग जाती है।
हाँ।
जी, उसके बाद में क्या करते हैं?
उसके बाद फिर इसको ब, थोड़ा बड़ा हो जाते हैं, फिर इसको स्प्रे उपरे करने लग जाते हैं।
स्प्रे वगैरह करते हैं।
हाँ स्प्रे कर
तो स्प्रे करने के बाद में फिर ये फ़सल थोड़ी उग जाती है, तैयार हो जाती है।
हाँ तैयार हो जाती है।
उसके बाद में क्या करते हैं?
फिर पानी देते हो जो।
उसके बाद में पानी देते हैं। तो इसमें कितने पानी लगते हैं जैसे आप तैयार करते हैं फ़सल?
तैयार करने में हफ़्ते में एक बार पानी लगता है, सात दिन में एक बार।
सात दिन में एक बार पानी लगता है। यानी कि ये पैंसठ सत्तर दिन में तैयार होती है तो कम से कम सात दिन में एक बार पानी देना पड़ता है।
हाँ सात दिन में एक बार।
या फिर मौसम के अनुसार भी, जैसे सर, अब सर्दियाँ आए तो सर्दियों में कितना
हम हम सर्दियों में कमी लग जाता है, चार पानी में ही हो जाता है तैयार।
चार पानियों में तैयार हो जाता है। तो चार पानियों में तैयार होने के बाद में फिर ये तैयार हो जाती है। उसके बाद में क्या करते हैं?
फिर उसको खेत में डायरेक्ट क्यारी बना देते हैं, फिर उसको पौध लगा देते
तो क्यारी बनाते हैं तो उस समय जब आप क्यारी बनाते हैं तो खेत को कितनी बार जोत जोतना पड़ता है?
कम से कम चार पाँच बार।
चार पाँच बार जोतते हैं खेत को। चार पाँच बार जोतने के बाद में एक ही जु, जुताई होती है मतलब या कोई कल्टीवेटर से करते हैं या रोटावेटर तवा यानी कि हेरो हेरो से
तवा से करते हैं, तवा से। हम्म, उससे हेर उससे करते हैं, उससे भूड़ जैसी माटी हो जाती है, बिल्कुल बारीक।
बारीक।
हाँ।
तो उससे आप इसकी मतलब जुताई करते हैं जिससे भुरभुरी हो जाती है मिट्टी।
हाँ। हाँ।
उसके बाद में जब वो भुरभुरी हो जाती है उसमें क्यारियाँ बनाते हैं डांड बना देते हैं।
हाँ डांड बना देते हैं। हम्म।
तो डांड किस चीज़ से बनाते हैं आप? हाथ से बनाते हैं या मशीन से बनाते हैं?
मशीन से बनाते हैं।
मशीन से।
हम्म।
तो वो मशीन ट्रैक्टर के अंदर होती है।
हाँ ट्रैक्टर वाले के पास होती है।
तो वो उसको डांड बनाने के बाद में फिर क्या करते हैं?
फिर उसको दोहरा बना देते हैं।
धोरा बना देते हैं उसमें।
हाँ।
फिर धोरा बनाने के बाद में
दोहरा बनाने के बाद फिर उसको पौध को लगा देते हैं उसमें।
पौध को लगा देते हैं।
हाँ।
तो एक एक
तीन तीन इंची की दूर में लगाते हैं जो उसकी मोटाई।
अच्छा तीन तीन इंची की दूरी में लगाना चाहिए।
हाँ।
तो किसान भाइयों, आप देख रहे हैं तीन तीन, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको तीन तीन इंच की दूरी में आपको वो पौधारोपण करना है, यानी जो बीज है वो आपको तीन इंच की दूरी में लगाना है, जिससे तीन इंच की,
जिससे मोटी खूब बढ़िया हुए प्याज होगी।
जिससे मोटी प्याज होगी।
हाँ।
तो अपनी यहाँ जो अलवर की जो प्याजें हैं, प्याज जिसको अपन कहते हैं, कांदा भी बोलते हैं, तो ये नासिक की प्याज से बढ़िया होती है या फिर आ, ना, आ, मतलब अलवर?
हम्म। सेम सेम नासिक की सी रहती है वैसे।
सेम नासिक की सी रहती है। तो जो आपने ये बीज दिखाया, ये बीज है, ये, ये
ऐसी प्याज हो जाएँगे जैसी ये है इतनी।
ऐसी प्याज हो जाएँगी, यानी नासिक की सी प्याज हो जाएँगी।
हाँ।
तो किसान भाइयों, आप आ, देख रहे हैं आ, हमारा यूट्यूब चैनल किसान फार्मिंग क्लब, और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम ऐसी वीडियो आप लोगों को दिखाते हैं और किसानों को मिलवाते हैं और उनकी जानकारियाँ शेयर करते हैं। और किसान रजाक जी, आप इसके बारे में और क्या बता सकते हैं किसानों को?
कण के बारे में तो कण के बारे में।
जी, कण के बारे में, जो कण आप लगाते हैं, जो पौधा लगाते हैं।
हाँ पौधा उसको दवाई भी डालते हैं उसमें तैयार करने के लिए कीड़े मारने की दवाई भी डालते हैं।
जी, कीड़े मारने की दवाई डालते हैं, उसके बाद में
हाँ। उसके बाद फिर वो तैयार हो जाती है।
कितनी कितनी तैयार हो जाती है?
ये हो जाती है इतने इतने बड़े बड़े हो जाते हैं।
इतनी बड़ी हो जाती है।
हाँ।
उसके बाद में बड़ी होने के बाद में क्या करते हैं?
बड़ी होने के बाद फिर उसको लगा देते हैं डांडों पे लगा देते हैं तीन तीन इंच की दूर दूरी पे।
जी, लगा देते हैं। जी, तीन तीन इंची की दूरी पे।
हाँ।
उसके बाद में जैसे लगा दिया हमने तीन तीन इंची की दूरी पे, फिर पानी दे देते हैं।
फिर उसमें पानी दे देते हैं।
तो उसके बाद में जैसे आपने वो पहला पानी दे दिया, उसके बाद में फिर उस कब पानी देना होता है?
दस दस दिन के सात दिन के बीच में।
दस दिन या सात दिन के बीच में पानी देते हैं,
हाँ वो मौसम के उससे मौसम कैसे रहता हम्म।
मौसम के अनुसार। दस दिन या पाँच दिन के बीच में पानी दे दिया, उसके बाद में फिर तीसरा पानी कब देना होता है?
तीसरा फिर वो दस दिन के सात दिन के बीच में दिया जाता है।
दस दिन या सात दिन के बीच में दिया जाता है।
हाँ इतने इतने तैयार नहीं होगी इतने तक।
इसके बीच में आप कुछ डालते हैं उसके उसके अंदर?
निड़ाई करते हैं।
निड़ाई करते हैं, जो खरपतवार है उसको निकालते हैं।
हाँ।
तो खरपतवार निकालने के लिए भी कोई दवाई है जिसको आप इस्तेमाल करते हैं?
निड़ाने से फ़ायदा रहता है दवाई से तो फ़ायदा नहीं है दवाई से तो फिर उसमें प्याज भी ख़राब हो सकती है।
प्याज खराब हो जाती है, निड़ाने से ज़्यादा फायदा होता है।
हाँ हाँ।
तो आप देख रहे हैं निड़ाने से ज़्यादा फायदा होता है, प्या मतलब आप अगर कोई दवाई लगाते हैं वो ज़्यादा नुकसान करती है, उससे प्याज भी ख़राब हो जाती है,
हाँ हाँ। हाँ प्याज भी ख़राब हो जाती है और उसकी फालरी भी ख़राब हो जाती है।
फा, फालरें भी ख़राब हो जाती हैं।
हाँ।
तो एक मोटी प्याज और एक तंदुरुस्त प्याज बनाने के लिए निड़ाई ज़रूरी है।
हाँ निड़ाई ज़रूरी है।
तो रजाक जी, आप जब ये फ़सल पूरी तैयार हो जाती है तो ये आ, कितने दिन लेती है तैयार होने में?
अस्सी से नब्बे दिन के बीच में
80 से 90 दिन के बीच में ये तैयार हो जाती है।
तैयार हो जाती है। हम्म।
अभी जैसे ये तैयार हो जाती है ये फ़सल जो बीज है इसको आप क्या करते हैं? सुखाते हैं क्या करते हैं?
इसको कटिंग का पाँच दिन तो कम से कम इसको पटक देते हैं।
जी।
पटकने के बाद फिर उसका नरा जो है उसमें प्याज में आ जाती है तो वो मोटी और हो जाती है, उसका नरा नरा ख़त्म हो जाएगा।
अच्छा।
नरा ख़त्म होने के बाद फिर उसको कटिंग कटिंग कर लेते हैं, फिर उसके बाद मंडी ले जाते हैं।
अच्छा। उसके बाद मंडी ले जाते हैं। तो ये लास्ट प्रोसेसिंग है मंडी ले जाने का।
हाँ।
तो आप देख रहे हैं किसान भाइयों, ये लास्ट प्रोसेसिंग होता है मंडी ले जाने का। मंडी में क्या भाव आपको मिलता है? अगर आप पहले प्याज लगाते हैं तो आपको पहले भाव के हिसाब से ही आपको आ, मतलब कीमत मिलेगी। आप ये बता सकते हैं कि अगर आप जैसे अगेती लगाते हैं यानी जिसको बोलते हैं पहले तो ज़्यादा प्रॉफिट होता है?
हाँ ज़्यादा प्रॉफिट होता है।
ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो किसान भाइयों आप समझ गए होंगे कि अगर आप सबसे पहले अगर आप रोपण करेंगे इस चीज़ का प्याज का तो आपको ज़्यादा मुनाफा होगा और ज़्यादा आप कमा पाएँगे। तो ये थे रजाक जी जिन्होंने हमारे साथ में अपनी जानकारी को शेयर किया। इन्होंने को काफ़ी अनुभव है इस बारे में प्याज का क्योंकि ये कम से भी कम नहीं तो चार पाँच साल से प्याज का का बिज़नेस कर रहे हैं। कहने का मतलब प्याज लगा रहे हैं किसानी कर रहे हैं। क्यों रजाक जी गलत तो नहीं बोल रहा हूँ मैं?
हाँ ना सही है बोल रहे हो।
तो इन्होंने अपनी अनुभव शेयर किया तो हम उम्मीद करते हैं किसान भाइयों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही किसान से, रजाक जी जैसे किसान से। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।